अब हम आते हैं इस दीपावली का और एक एस्पेक्ट को देखेंगे, वो है कि दीपावली महर्षि दयानंद जी का भी Nirvāṇa दिवस है। उसी दिन उन्होंने देह त्यागा था। महर्षि दयानंद जो बहुत बड़े ऋषि, philosopher, समाज को सुधार करने वाले, social reformer और arya samaj मूवमेंट का, ऑर्गेनाइजेशन का भी फाउंडर वो है। ध्यान रखिए, arya samaj कोई ना सेक्ट है ना कोई रिलीजन है, नहीं, arya samaj एक ऑर्गेनाइजेशन है, कह सकते हैं कि एनजीओ है आज की भाषा में। और उसका काम था कि भारत में लोगों के अंदर अवेयरनेस लाना, अपनी अच्छाइयों के प्रति, अपने शास्त्रों के बारे में, अपने ज्ञान के बारे में, अपनी गौरवशाली इतिहास के बारे में, और हिंदू धर्म में जो सुपरस्टिशंस हैं, सोशल एविल्स हैं, कुरीतियां हैं, अंधविश्वास हैं, उसके बारे में जागरूकता लाना और सामाजिक समरसता, समाज में सब समान है इस भाव को लाना और समाज की बुराइयों को दूर करने के लिए arya samaj की स्थापना हुई थी। arya samaj में जुड़ने वाले लोग कोई आर्य समाजी नहीं होते, वो arya samaj के द्वारा काम करते हैं। एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसके द्वारा काम किया जाता है। तो स्वामी दयानंद जी का मुख्य उद्देश्य था अपने शास्त्रों की ओर वापस जाओ, केवल वेद नहीं, वेद, दर्शन, शास्त्र, जो भी हिंदू धर्म के शास्त्र हैं उन शास्त्रों को ठीक ठीक समझो, उनकी जो हायरार्की है उसको समझो और उन शास्त्रों के हिसाब से अपने धर्म का आचरण करो, अपने जीवन का व्यवहार करो। ये बोलने के पीछे कारण क्या है? आप कहेंगे कौन सा, हम क्या शास्त्र नहीं मानते? नहीं मानते। आज का हिंदू सिर्फ शास्त्रों के नाम पर तीन चीजों में चिपक गया है, पुराण, महाभारत और रामायण। और वो महाभारत रामायण, वो रामायण भी वाल्मीकि रामायण नहीं, ना महाभारत महर्षि व्यास का। और उसके अलावा हमारे अपने आसपास के एरिया में जो बहुत सारे गुरु फैल गए हैं, उन गुरुओं की बातें, यही दो तीन चार चीजें हिंदू धर्म का बेसिक फाउंडेशन बन के रह गया है। वो हिंदू धर्म जिसका नाम सनातन धर्म था, जो दुनिया का जगत गुरु कहला था, एतद् देश प्रसूतस्य सकाशादग्रजन्मनः स्वं स्वं चरित्रम शिक्षेरन पृथिव्याम सर्वे मानवा। इसी देश में पैदा होने वाले ऋषि मुनि ज्ञानी आचार्यों से संसार के हर व्यक्ति ज्ञान लेकर के विद्वान होता था, अपने आप को एनलाइटेंड करता था। उसी देश के लोग सारे ज्ञान विज्ञान को पीछे छोड़ करके, सारे शास्त्रों को भूल करके सिर्फ माइथोलॉजिकल स्टोरीज, पुराण के माइथोलॉजिकल स्टोरीज और 500-700 साल में जो इधर उधर गुरुओं का एक झुंड निकला, उन गुरुओं के वचनों को मान के उन्हीं के आश्रय पर चलता है। उन्हीं हिंदुओं को सोए हुए, आंख बंद हुए हिंदुओं को जगाने के लिए स्वामी जी का कर्म था। स्वामी जी जीवन भर बहुत सारे जो सोशल कॉस्टम्स हैं, ट्रेडिशंस हैं, उसके खिलाफ बोलने लगे, क्योंकि वो बड़ा मीनिंगलेस और अप्रेसिव हुआ करता था और शास्त्रों का सम्मत नहीं था। जो arya samaj के साथ जुड़ने वाले लोग हैं, स्वामी जी ने उनको एक मोटो दिया कि तुम्हारा मोटो होगा कृण्वंतो विश्वमार्यम। ये ऋग्वेद का एक वाक्य मंत्र है, सारा संसार को आर्य बनाना, लोगों को श्रेष्ठ बनाना, लोगों को एजुकेट करना, लोगों को बताना कि धर्म सिर्फ पूजा पाठ का विषय नहीं, धर्म आचरण का विषय है। अपने आचरण को सुधारना, अपने आप को एजुकेट करना, अपने आप को एनलाइटेंड करना और उसके साथ साथ अपनी भलाई के साथ दूसरों की भलाई करना, ईश्वर के सही स्वरूप को जानना, मैं कौन हूँ, संसार क्या है, ईश्वर क्या है, उन सबको ठीक ठीक जानना अपने शास्त्रों के द्वारा और अपने आप को एनलाइटेंड करना। जो ऐसा करता है वही आर्य है, ऐसे ही लोगों को बनाना है। arya samaj बनाने के पीछे स्वामी जी का यही उद्देश्य था कि ये जो आंख बंद किए हुए इग्नोरेंट अज्ञानी हिंदू है, जो अपने वैदिक संस्कृति के, अपने पुराने संस्कृति के जो महान मूल्य बोध था जिसको वो भूल चुके हैं, उन भूले हुए वैदिक संस्कृति को, अपनी गौरवशाली संस्कृति को फिर उसके प्रति जागरूकता लाना और उस गौरवशाली संस्कृति के प्रति जागरूकता, अवेयरनेस आने के साथ उनके जीवन में परिवर्तन आए, चीजों को देखने की तरीका बदलें, जिससे कि सामाजिक उन्नति भी हो, धार्मिक उन्नति भी हो और लोगों का रियल आध्यात्मिक उन्नति हो। केवल कुछ अनपढ़ अनपढ़ पैसा लोभी, नाम लोभी गुरुओं के पीछे पड़ के अपने जीवन को बर्बाद न करें। इसीलिए स्वामी जी ने जो रिफॉर्मेशन मूवमेंट चलाया पूरे भारतवर्ष में, कि वो जो वैदिक मूल्यबोध का, हमारे शास्त्रों का, वो वेद, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद, दर्शन शास्त्र, धर्मशास्त्र, वेदांग, उन सब शास्त्रों के द्वारा बताए गए जो मूल्यबोध है उसको पुनर्जीवित करना और जो धर्म के नाम पर मिथ को, माइथोलॉजिकल स्टोरीज को अपने लाइफ में जो ओढ़ रखा है, उससे ऊपर उठने की कोशिश करना। और स्वामी जी ने बड़ी दृढ़ता के साथ जो छोटे बच्चों की शादियां हो, बहु विवाह, पॉलीगेमी, एक पुरुष अनेक स्त्रियों को रख सकता है, ऐसे चीजों के खिलाफ, जन्म से जाति व्यवस्था के खिलाफ, वैदिक शास्त्रों के बारे में जो इग्नोरेंस है लोगों का, और सामाजिक कुरीतियां, अंधविश्वास के कारण जो समाज में बहुत ज्यादा अशिक्षा, इलिटरेसी बढ़ी और जिसका परिणाम पॉवर्टी में, गरीबी में भी कन्वर्ट हुआ, जिसका सोशल कॉन्सिक्वेंसेस हमें दिखता है। सबसे बड़ी बात है क्योंकि हिंदू लोग मोस्टली रिलीजियसली अज्ञानी बने और आज भी हैं, जिसके कारण उनमें बहुत सारे सुपरस्टिशंस भरे, उन सब सामाजिक, धार्मिक, आध्यात्मिक दोष हैं, उन सब चीजों के खिलाफ स्वामी जी ने स्पष्ट रूप से आवाज उठाया, जिसके लिए उनको सैक्रिफाइस भी करना पड़ा, लोगों का विरोध भी सहना पड़ा। उसके बावजूद भी उन्होंने इस बीड़ा को उठाया, इस मूवमेंट को चलाया। उन्होंने दृढ़ता से जो डोगमा है, तथाकथित जो सिंबलिज्म है, जहां कॉमन सेंस काम नहीं करता, जहां लॉजिक काम नहीं करता, ऐसे चीजों के खिलाफ बोला और लोगों को यह आह्वान किया कि आप इंडिपेंडेंटली सोचना सीखो, फियरलेस बनो। कोई बाबा गुरु इधर उधर भटकते अधपढ़ अनपढ़ों के चक्कर में पड़ के जिंदगी भर डर का जीवन मत जियो। कर्म सिद्धांत को समझो, ईश्वरीय व्यवस्था को समझो, उसको समझने के लिए शास्त्रों को ठीक ठीक जानो। और जैसे कि हमारे शास्त्रों में बताया जाता है, धर्म को जानने के लिए चार चीजों को प्रयोग में लाना चाहिए: श्रुति, स्मृति, सदाचार, स्वस्य च प्रियमात्मनः। स्वामी जी भी उसी पर जोर देते हैं, श्रुति वेद को मानो अंतिम प्रमाण के रूप में, उसके बाद जो स्मृति, जो बाकी जो भी शास्त्र रहे, उन शास्त्रों की प्रामाणिकता को मानो। अगर उनमें भी तुम्हें ज्ञान ठीक ठीक ना मिल पाए, कोई भी कारण हो, तो जो ज्ञानी, विद्वान, ऋषि, मुनि, उनके जीवन चरित्र को देखो, उनसे भी तुम्हें पता लगेगा धर्म क्या, अधर्म क्या। और लास्ट में कुछ नहीं है तो कम से कम अपना जो कॉमन सेंस है, इनर सेंस है, जो सामान्य एक बोध होता है, एक मूर्ख व्यक्ति में भी, एक अनपढ़ व्यक्ति में भी वो कॉमन सेंस होता है, उस कॉमन सेंस को यूज करो। जब भी तुम कुछ कार्य करते हो, तुम्हारा कॉमन सेंस उसको अलाउ करता है कि नहीं।
प्रॉब्लम है कि ज्यादातर लोग धर्म, जब हम धर्म की बात करते हैं, अपने कॉमन सेंस को, अपने इंटेलिजेंस को बुद्धि में ताला लगा देते हैं। स्वामी जी कहते हैं वो ताला को खोलो, अपने कम से कम शास्त्र नहीं भी पढ़े हो, कॉमन सेंस को तो यूज करो। किसी देवी माँ के सामने जानवरों की बलि चढ़ाने से कोई देवी माँ खुश नहीं होने वाली है। कोई भी खून देख करके तुम्हारा दिल में भी दर्द होता है तो देवी माँ कैसे खुश होती होगी। तो ये जो छोटी-छोटी चीजें हम कॉमन सेंस में ताला लगा देते हैं, जिसके कारण मोस्ट बुराइयों को हम धार्मिक को चद्दर चढ़ा करके उसको सही करने की साबित करते हैं। स्वामी जी उसके खिलाफ आवाज उठाते रहे। तो स्वामी जी ने पुरुष और स्त्री का जो भेदभाव समाज में देखा, आज भी आप देखते हैं, वो ईस्टर्न सोसाइटी हो, वेस्टर्न सोसाइटी हो, वो अफ्रीकन हो, वो कहीं की किसी भी सोसाइटी में कहीं कम है कहीं ज्यादा है। ये जो पुरुष और स्त्री में जो भेदभाव है, और सबसे बड़ी बात है एजुकेशन को लेकर के स्वामी जी ने इस पर भी मूवमेंट चलाया। पुरुष और स्त्री को हर चीज में समान अधिकार है, वो धर्म हो, आध्यात्मिकता हो, शिक्षा हो, पावर हो, राजनीति हो, हर एक में उनको समान अधिकार होना चाहिए। इसलिए स्वामी जी के बाद arya samaj की जो मूवमेंट चले, उसमें सबसे जो महत्वपूर्ण मूवमेंट था कि लड़कियों के लिए स्कूल खोलना, केवल मॉडर्न एजुकेशन के लिए नहीं, जो वेद आदि शास्त्र महिलाओं के लिए बंद कर दिया गया, स्त्री शूद्राभ्याम नाधीयताम को कोट करके स्त्री और शूद्रों को शास्त्र पढ़ने का अधिकार नहीं, arya samaj ने कन्या गुरुकुल खोल करके कन्याओं को, लड़कियों को भी वेद शास्त्र आदियों के विदुषी बनाने के लिए मूवमेंट चलाया। और क्योंकि स्वामी जी एटीन नाइनटीन सेंचुरी के लास्ट में पहुंच आए, उनका जो कार्यकाल था, तो उस समय ब्रिटिश राज था भारत में, तो स्वामी जी ने वो जो स्वराज्य का जो भाव है, जो अर्चन्नो स्वराज्यम, उस ऋग्वेद की जो कंसेप्ट ऑफ स्वराज्य है उसको उन्होंने प्रमोट किया। उसके स्वराज्य के साथ नेशनलिज्म और स्पिरिचुअलिज्म को जोड़ा। आगे जाकर के लोकमान्य तिलक ने उस स्वराज्य को एक मूवमेंट बनाया, पर जो स्वराज्य की जो घोषणा है, जो उद्घोष है, वो maharshi dayanand जी ने शुरू किया। इसी तरह जो स्वदेशी मूवमेंट जिसको महात्मा गांधी ने आगे बहुत ज्यादा बढ़ाया, तो स्वामी जी ने उस स्वदेशी मूवमेंट का भी शुरुआत किया। और अगर आप इंडियन इंडिपेंडेंस जो स्ट्रगल है उसकी हिस्ट्री को देखें, भारत की आजादी के इतिहास का अगर आप देखें, आप देखेंगे सैकड़ों संख्या में जो स्वतंत्रता संग्रामी रहे वो या तो सीधे arya samaj से जुड़े हुए थे या arya samaj से इन्फ्लुएंस्ड थे। ये सब चीजें करने के लिए नेचुरली जब आप अगेंस्ट द फ्लो जाते हैं तो आपको बहुत विरोध सहना पड़ता है, बहुत लोग आपको गालियां देते हैं, बहुत लोग आपको मारने की कोशिश करते हैं, क्योंकि आप एस्टेब्लिशमेंट को चैलेंज करते हो। हमेशा से होता है, कोई भी एस्टेब्लिशमेंट हो, जब भी आप उसको चैलेंज करते हो ज्यादातर लोग आपके खिलाफ हो जाते हैं। तो स्वामी जी के खिलाफ, स्वामी जी की पूरी जिंदगी इसी तरह के आक्रमण उनके ऊपर, वो फिजिकल हो, मेंटल हो, वाणी से गालियां देना हो, हमेशा चलता रहा। जहर पिलाना हो, वो पागल सांड छोड़ना हो, गुंडे लगाना हो, पहलवानों से पिटवाना हो, तो स्वामी जी के जीवन भर उनको इस तरह के संघर्ष को झेलना पड़ा। पर वो कभी पीछे नहीं हटे, कंप्रोमाइज नहीं किया। वो बड़े फियरलेस रहे, निर्भीक सन्यासी रहे। कुछ भी हो जाए वो सत्य के साथ कंप्रोमाइज करने को तैयार नहीं थे। और स्वामी जी ने बोला, ये जो मैं कुछ बोल रहा हूं ये मेरा वचन नहीं है, मेरा कोई उद्देश्य नहीं है कि मैं कुछ बाबाओं की तरह अपना एक चेला, ये चेलों का एक ग्रुप बना के अपना कोई सेक्ट बनाऊं। मैं तो वही बोल रहा हूं, वेद से लेकर जैमिनी तक ऋषि मुनियों ने जो चीजें बताया जिसको तुम भूल गए हो, मैं बस तुम्हें रिमाइंड करता हूं। तुम्हें अच्छा ना लगे वो तुम्हारा प्रॉब्लम है, मैं तुम्हें बता रहा हूं कि तुम जो हो ऐसा तुम नहीं हो, तुम्हारे पूर्वजों ने तुम्हें ऐसा नहीं बताया था, बस इसमें अगर तुम्हें कड़वा लगता है तो तुम्हारा प्रॉब्लम है। स्वामी जी डट के इन चीजों को मुकाबला किया और अंत में दीपावली के दिन ही उनका प्राण त्याग हुआ। किसी उनको जहर पिलाया और महीनों तक स्वामी जी कष्ट को सहते रहे। दीपावली के दिन उन्होंने प्राण त्याग हुआ। और दीपावली के दिन जैसे हम अंधेरे में दिया जला के रोशन करते हैं, तो स्वामी जी ने जीवन भर अपने आप को दिया बनाया, जलाया, दूसरों के कष्ट को, दुख को दूर करने की कोशिश की, अपने आप को दिया जला के, और उस दीपावली के दिन वो खुद बुझ गए। अगर महर्षि के दीक्षा को जानना है कि उन, उनकी जो दर्शन है वो क्या है, मौका मिले तो जरूर स्वामी जी के कुछ लिटरेचर पढ़िए। स्वामी जी के अनेक लिखे गए लिटरेचर हैं, उनमें सबसे प्रमुख है Satyarth Prakash, अंग्रेजी में लाइट ऑफ ट्रूथ के नाम पर किताबें मिलते हैं। अगर वेदों के बारे में जानना है कि वेद क्या है, उसमें क्या-क्या सब्जेक्ट होते हैं, तो स्वामी जी का एक बड़ा अद्भुत ग्रंथ है Rig Vedadi Bhasya Bhumika. और स्वामी जी खुद भी वेदों का भाष्य किया है। वो अलग बात है कि वो सब वेदों का भाष्य पूरा नहीं कर पाए क्योंकि उनका अकाल मृत्यु हुआ दीपावली के दिन। यजुर्वेद का उन्होंने पूर्ण भाष्य किया था, भाष्य मतलब इंटरप्रिटेशन, यजुर्वेद के उन्होंने इंटरप्रेट कर दिया था।
ऋग्वेद के सातवें मंडल, उसमें दस मंडल होते हैं, मंडल चैप्टर समझ के चलिए, तो उसमें सातवें चैप्टर मंडल के कुछ सूक्त तक किया था। पर जब भी आपको मौका मिले जरूर Satyarth Prakash पढ़ें, Rig Vedadi Bhasya Bhumika पढ़ें। हर वो हिंदू को जरूर पढ़ना चाहिए Satyarth Prakash, Rig Vedadi Bhasya Bhumika, अपने आप को जानने के लिए, अपने गौरवशाली इतिहास को जानने के लिए, सही धर्म को जानने के लिए, सही ईश्वर को जानने के लिए और अपनी संस्कृति को जानने के लिए जरूर पढ़ने की जरूरत है।
चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।